सभी दोस्तों को सुनील का प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको 10 ऐसे फूल वाले प्लांट दिखाऊंगा जो कि एक बेल है। इन बेलों को लगाकर आप अपने घर के मुख्य द्वार यानी कि एंट्रेंस गेट को सजा सकते हैं। इसके अलावा इन बेलों को आप घर की छतों पे भी लगा सकते हैं। तो आइए जानते हैं वो कौन-कौन से बेल के प्लांट हैं जिन्हें हम अब घर में लगा सकते हैं।
सबसे पहला प्लांट है बोगनविलिया, जो कि गर्मियों का एक बहुत ही हार्डी और सबसे ज़्यादा फूल देने वाला प्लांट है। आप इस प्लांट को घर की छत पर, balcony में, गार्डन में कहीं पर भी लगा सकते हैं। इस प्लांट को आपने सड़क के किनारे भी लगा हुआ देखा होगा। इसमें आपको काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। कम पानी और कम केयर में ये प्लांट चल जाता है और फूल भी काफ़ी क्वांटिटी में देता है। इसमें आपको कई सारी वैरायटीज़ भी मिल जाएंगी। छोटी वैरायटी से लेकर लंबी और बुशी वैरायटी भी आपको बहुत आसानी से मिल जाती है। बोगनविलिया प्लांट को यदि आप एक बार लगा लेंगे तो ये प्लांट सालों साल तक टिके रहते हैं। इन प्लांट्स को कटिंग के द्वारा ग्रो किया जाता है। ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आप इन प्लांट को पोटाशियम रिच फर्टिलाइज़र दें, जिनसे ये प्लांट ज़्यादा फ्लावरिंग करेंगे। ब्लीडिंग हार्ट, ये एक बहुत ही खूबसूरत सी फूलों वाली बेल होती है। इसके फ्लावर वाइट और रेड कलर के होते हैं, जो कि दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। हालांकि इसके जो फूल हैं बड़े ही नाजुक होते हैं, हल्का सा ही टच करने पर इसके फूल टूट जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही ज़्यादा बुशी ये प्लांट नहीं होता। आप इस प्लांट को 12 इंची पोट में बहुत आसानी से लगा सकते हैं। ज़्यादा तेज़ गर्मी या ज़्यादा तेज़ धूप ये प्लांट बर्दाश्त नहीं कर पाता। सेमी शेड या जहाँ पर मॉर्निंग की 2 से 3 घंटे की धूप आए वहाँ ये प्लांट अच्छी ग्रोथ करता है। मानसून सीजन में इस प्लांट को कटिंग से लगाया जाता है। मॉर्निंग ग्लोरी, दोस्तों इस प्लांट के फूल बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं, जो कि नीले, सफ़ेद, बैंगनी जैसे कई कलर में आते हैं। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, इसका फूल मॉर्निंग में खिलता है। बहुत ही तेज़ी से ग्रो होने वाली एक प्रकार की बेल है, जिसे घर के एंट्रेंस में या गार्डन में कहीं पर भी लगा दो, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। वैसे तो ये एक पेरिनियल बेल है जो गर्मी सर्दी लगातार चलती रहती है, लेकिन ज़्यादा तेज़ गर्मी और धूप को प्लांट बर्दाश्त नहीं कर पाता। इसे सेमी शेड या ब्राइट लाइट में ग्रो करें, वहाँ अच्छा चलता है। ज़्यादा फ्लावरिंग के कारण इसमें सीड्स भी बहुत जल्दी लगते हैं। इन सीड्स से आप नया प्लांट बहुत आसानी से लगा सकते हैं। मधुमालती, झुमका बेल या रंगून क्रीपर, इस बेल को काफ़ी नामों से जाना जाता है। दोस्तों ये बेल भी बहुत ही ज़्यादा गुच्छों में फ्लावरिंग करने वाली बेल है। जब इसमें फूल खिलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं और उसमें बहुत ही प्यारी सी खुशबू भी आती है, जो कि पूरे वातावरण को सुगंधित कर देती है। इसे आप अपने गार्डन में, balcony में या फिर अपने घर के एंट्रेंस में भी लगा सकते हैं।
आजकल इसकी छोटी या ड्वार्फ वैरायटी भी अवेलेबल है, जिसे आप आसानी से पोट में 12 से 14 इंची गमले में लगा सकते हैं। इस बेल से ज़्यादा फ्लावरिंग लेने के लिए इसे 4 से 5 घंटे की धूप ज़रूर दें। अच्छी मात्रा में कंपोस्ट मिलने पर ये प्लांट बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है और इस प्लांट को मानसून सीजन में कटिंग के दौरान लगाया जाता है। अपराजिता या शंखपुष्पी, इस बेल को घर में लगाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। घर में इस प्लांट को ग्रो करने से पॉजिटिव एनर्जी आती है और इस प्लांट को उत्तर दिशा में लगाना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। वाइट और ब्लू कलर के फूल ही ज़्यादातर इस प्लांट में आते हैं। ये प्लांट बहुत ही तेज़ी से ग्रो होने वाली एक प्रकार की बेल होती है, जिसे घर के एंट्रेंस में या balcony में हम लगा सकते हैं। वैसे इस प्लांट को सीड से भी या फिर स्टेम कटिंग से भी बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। तेज़ धूप मिलने पर यह प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और इस प्लांट को आप 12 से 14 इंची गमला लगा सकते हैं, उसमें अच्छा ग्रोथ करता है। पैशन फ्लावर, राखी बेल या कृष्ण कमल, इस बेल को कई नामों से जाना जाता है। इसका फूल कृष्ण जी के सुदर्शन चक्र की तरह लगता है, शायद इसीलिए ही इस प्लांट को कृष्ण कमल कहते हैं। इसका फूल दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर होता है और इस बेल को घर में लगाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। इसमें फल और फूल दोनों ही आते हैं और इसके फल को खाया भी जाता है। इसके बेल को आप कहीं पर भी ग्रो कर सकते हैं, अपने गार्डन में, छत पर या घर के मुख्य द्वार पर आप कहीं भी इसे लगा सकते हैं और यह बहुत ही तेज़ी से ग्रो होने वाला प्लांट है। पूरे दिन की धूप मिलने पर यह प्लांट बहुत अच्छा सर्वाइव करता है और कटिंग से बहुत ही आसानी से इस प्लांट को लगाया जाता है। अच्छी मात्रा में खाद मिलने पर यह प्लांट बहुत अच्छी और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। थनबर्जिया या इस प्लांट को नीललता के नाम से भी जाना जाता है। इसके फ्लावर नीले रंग के होते हैं जो बहुत ही सुंदर लगते हैं। इसके फूल तीन से आठ सेंटीमीटर तक बड़े होते हैं। ये एक प्रकार की पेरिनियल बेल है जो घरों के एंट्रेंस में लगी हुई बहुत ही सुंदर लगती है। कटिंग से या इस प्लांट को एयर लेयरिंग के द्वारा ग्रो किया जाता है। गर्मियों की तेज धूप ये प्लांट बर्दाश्त नहीं कर पाता। वहाँ पर इस प्लांट को प्लेस करें जहाँ इसे दो से तीन घंटे की धूप मिले या ब्राइट लाइट में इस प्लांट को ग्रो किया जाता है। ज़्यादा बुशी ये प्लांट नहीं होता। 10 से 12 इंची पोट इसके लिए सफिशिएंट है। मोंडेविला प्लांट, ये प्लांट भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इसमें वाइट, रेड, पिंक जैसे कई बहुत ही खूबसूरत से कलर आते हैं। balcony में या दीवारों के साइड में इस प्रकार की बेल को लगा सकते हैं। ये प्लांट थोड़ा सा कॉस्टली प्लांट होता है। हमारे यहाँ ये प्लांट 200 से 250 की रेंज में आता है। इस प्लांट को आप फुल सन से लेकर सेमी शेड जहाँ पर दो से तीन घंटे की धूप आए वहाँ लगा सकते हैं। इसको कटिंग के द्वारा बहुत आसानी से लगाया जा सकता है। कंपोस्ट की मात्रा अच्छी मिलने पर यह प्लांट बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है। इसके फ्लावर दोस्तों दिखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं।
इस प्लांट को क्लाइंबिंग रोज या लता गुलाब भी कहा जाता है। गुलाब फूलों का राजा माना जाता है और कई वैरायटीज़ में ये प्लांट आता है। इसी प्लांट में बेल की भी वैरायटी आती है। इस बेल को घर के एंट्रेंस में, balcony में, दीवार में आप कहीं पर भी लगा दें जो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। इसमें गुच्छों में लगे हुए छोटे-छोटे गुलाब बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं और वातावरण को सुगंधित बनाते हैं। वैसे तो गुलाब को पूरे दिन की धूप में ग्रो किया जाता है, लेकिन आप इसे सेमी शेड या वहाँ भी ग्रो कर सकते हैं जहाँ दो से तीन घंटे की धूप मिले। इस प्लांट को कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो किया जाता है। स्टार जैस्मिन या इस प्लांट को जूही के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग करने वाली एक बहुत ही सुगंधित सी बेल होती है। इसमें फूल सफ़ेद रंग के ही होते हैं और बहुत ज़्यादा ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। अच्छी मात्रा में इस प्लांट को खाद मिलने पर ये प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होती है और इसमें फूल भी बहुत ही ज़्यादा आते हैं। इसे आप 12 से 14 इंची पोट में लगा सकते हैं। मानसून सीज़न में इस प्लांट को कटिंग से बहुत आसानी से लगाया जाता है। इसे भी आप अपने घर की छत पर या फिर balcony में कहीं पर भी लगा सकते हैं। ये प्लांट लगा हुआ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है।
आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।